अंडा,पोट कलेजी की आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी यूनिक receipe लेकर आई हूँ जो कि ना ही पहले कभी आपने बनाई होगी और ना ही पहले कभी आपने खाई होगी। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है और इसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए इसे कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले लिया, कढ़ाई पे डालेंगे सरसों का तेल। इस receipe को बनाने के लिए सरसों का तेल ही यूज़ करिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। उसी के साथ मैंने ले लिए लौंग, इलायची, काली मिर्च और शाहजीरा। जैसे ही ये गरम मसाले अच्छे से फ्राई हो जाए, एक से दो मिनट लगता है इसे फ्राई करने में, और जैसे ही फ्राई हो जाए उस पर हमें डाल देना है प्याज। यहाँ पर मैंने दो बड़े प्याज को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो इस तरीके से बारीक बारीक चॉप करके ही इस receipe को बनाएं, इससे बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। और ये देखिए प्याज को हमें अच्छे से पकाना है। लो फ्लेम पे इसे करीबन दो से चार मिनट तक पकाएंगे तो बहुत अच्छे से ये पक जाती है। और इसका कलर एज it is रखना है, मतलब बहुत ज़्यादा इसे डार्क ब्राउन नहीं करना है। और उसी के साथ हमने डालना है इस पर अदरक लहसुन, कूटा हुआ अदरक लहसुन ऐड किया है मैंने, इससे बहुत ही अच्छा क्रंचनेस आता है। और यहाँ पे मैंने जैसे ही अदरक लहसुन को ऐड किया उसे फिर से हमें मिक्स कर लेना है अच्छे से। लो फ्लेम पे ही कंटिन्यू चम्मच चलाते हुए इसे मिक्स करके पकाएंगे ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। और यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज के टमाटर को अच्छे से बारीक काट लिया है, उसे भी मैंने ऐड कर दिया। इसे भी हमें मिक्स करते हुए लो फ्लेम पे पका लेना है। और प्याज का जब तक पानी होता है, टमाटर का अपना पानी होता है, है ना, तो इन सभी पानियों पे ये जो हमने ऐड किए हैं सारे अच्छे से यहाँ पर सॉफ्ट हो जाएंगे, पक जाएंगे। और मैंने इस पे डाल दिया एक चम्मच नमक, धनिया का पाउडर एक चम्मच ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, भुना कुटा हुआ ज़ीरा डालेंगे आधा चम्मच, और यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच यहाँ पर chicken मसाला। इन सभी को अच्छे से हमें यहाँ पर मिक्स कर लेना है। हमारे घर में जो रेगुलर मसाले यूज़ होते हैं बस वही मसाला मैंने इस पर ऐड किया है। ये देखिए मसालों के साथ हमारे जो टमाटर प्याज है, है ना, वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, बहुत अच्छे से पक जाएंगे। और आप देख सकते हैं टमाटर जो है यहाँ पे बहुत अच्छे से पक चुकी है, है ना। अब इसमें ऐड करना है हमें पानी। तो यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, मैंने छोटी कटोरी में आधी कटोरी बस पानी यहाँ पर ऐड की है। उसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए मिक्स करने के बाद इसमें हमें ऐड कर देना है हमारे अंडे, पोट और कलेजी को। और वज़न के हिसाब से देखा जाए तो पूरे का यहाँ पर आधा किलो वज़न है। ये देखिए मैंने ऐड कर दिया। अब इसे हमें क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, इसकी लिड लगानी है। दस मिनट तक लो फ्लेम पे ऐसे ही पकाना है। और दस मिनट हो चुके थे फ्रेंड्स, और आप देख सकते हैं जो हमारे अंडे थे वो एकदम अच्छे से हाफ कुक हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने इस वजह से स्पून नहीं चलाया इस पर, क्योंकि अगर मैं उस टाइम स्पून चलाती तो यहाँ पर अंडे हमारे टूट सकते थे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है दोस्तों, जब भी आप ये receipe बनाएं इसी तरीके से बनाएं, एकदम परफेक्ट बनेंगे। और ये देखिए मसालों के साथ हमें अच्छे से यहाँ पर इसे मिक्स कर लेना है।
इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है फ्रेंड्स। आप एक बार इस रेसिपी को इस तरीके से ट्राई ज़रूर करिएगा और अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और उसके बाद फिर से हमें इसकी लिड लगाकर पकानी है फिर से 10 से 12 मिनट तक। और आप देख सकते हैं ऑयल भी सेपरेट होने लगी है फ्रेंड्स। 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए फिर से हमें यहाँ पर चम्मच चलाते हुए इसे मिक्स कर लेना है। तो बीच-बीच में ऐसे ही आपको चम्मच चलाते चलाते लो फ्लेम पे इसे करीबन तीस से पैंतीस मिनट तक अच्छे से पकाना होता है, है ना। क्योंकि हमारे यहाँ पर ऐड किए potkaleji, उनको थोड़ा सा टाइम लगता है पकने में, इस वजह से लो फ्लेम पे ढक ढक कर आपको ऐसे ही पकाते रहना है। और आप देख सकते हैं कलर कितनी अच्छी लग रही है और बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर सभी जो अंडे potkaleji है वो सब पक चुके हैं। ये देखिए बहुत ही शानदार लग रही है देखने में ही, ऐसा लग रहा है बस मिल जाए और खा लो। जी हाँ, बहुत ही टेस्टी होता है। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। और मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है, सभी चीज़ें हमारी यहाँ पर पक चुकी है। और चटपटा फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च को इस तरीके से काट लिया है, हरा धनिया डाल दिया और इसे हमें मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पर लो रखना है। तो लो फ्लेम पे ही हमें अच्छे से इसे फिर से मिक्स कर लेना है। दो से तीन मिनट के लिए और पका लेना है, क्योंकि हमने हरी मिर्च और हरा धनिया इस पर अभी ऐड किया है। और ये देखिए मसाले भी तले से लगने लगी है और हमारे यहाँ पे सभी जो है पक चुके हैं बहुत अच्छे से और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अभी हमें कुछ नहीं करना है, गैस हमें ऑफ कर देना है, है ना। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही शानदार यहाँ पर हमारी potkaleji और अंडे की receipe बन करके फाइनली तैयार हो गई है। और ये देख सकते हैं receipe आपको आज की ये पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको ये receipe पसंद ना भी आई हो तो भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा ताकि मुझे पता चल सके। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं इसी तरह की आप लोगों के लिए रोज़ एक नई receipe लेकर आती हूँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं न्यू receipe अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। इस वजह से चैनल को सब्सक्राइब एंड I bell icon को क्लिक करिएगा। तो मिलते हैं नए receipe के साथ। Thank you.